नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज हम सीखने वाले हैं वैनकोमाइसिन इंजेक्शन के बारे में और साथ ही उसके एक famous side effect red man syndrome के बारे में। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर और जानते हैं वैनकोमाइसिन के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटीबायोटिक कहते हैं और बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए वैनकोमाइसिन जो है वो यूज़ किया जाता है। तो हम जानेंगे कि उसका डोज क्या है और उसके साइड इफेक्ट्स क्या डेवलप हो सकते हैं, उसके वार्निंग्स क्या है, कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या है, फिर ये इंजेक्शन को कब लगाया जाता है, कौन सी बीमारियों में उसको लगाया जाता है, कितने डोज में लगाया जाता है, डायल्यूशंस कैसे किया जाता है, वो सबको हम डिटेल में जानते हैं आज के लेक्चर में। और फिर उसके एक famous side effect red man syndrome के बारे में भी स्टडी करेंगे। फिर इंजेक्शन को कितने टेम्परेचर पे स्टोर किया जाता है, कैसे इंजेक्शन को डाइल्यूट किया जाता है, तो डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर के अंदर। तो ऐसे ही आपको सीखना है बहुत सारे दवाइयों के बारे में, तो मेडिसिन कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये ऐप के ऊपर आप स्पेशली मेडिसिन कोर्स को एक्सेस कर पाएंगे। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे। तो अब समझते हैं वैनकोमाइसिन इंजेक्शन के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन की जिसको हम antibiotics कहते हैं और antibiotics के अंदर भी ये ग्लाइकोपेप्टाइड क्लास का एंटीबायोटिक ड्रग है कि जो बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए जो है वो यूज़ किया जाता है। और ये एक प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है और 500 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में ये खासकर अवेलेबल होता है कि यहाँ पे आप उसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख रहे हैं कि जो सिप्ला जो है वो मैन्युफैक्चर करती है वैनलिड करके जो 500 mg में ये अवेलेबल होता है। तो वैनकोमाइसिन का यूज़ क्या है, सबसे पहले तो बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को तो ये ट्रीट करता है, पर ऐसे पेशेंट्स के लिए खासकर ये इंजेक्शन यूज़ किया जाता है कि जो पेनिसिलिन नहीं ले पाते या फिर सेफालोस्पोरिन्स को नहीं ले पाते, because हम जानते हैं कि कुछ लोगों को पेनिसिलिन की एलर्जी होती है या फिर सेफालोस्पोरिन की एलर्जी होती है या फिर उनके बॉडी के अंदर सेफालोस्पोरिन क्लास के antibiotics या फिर पेनिसिलिन क्लास के antibiotics का रेजिस्टेंस डेवलप हो गया है। तो ऐसे कंडीशंस में बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए आप वैनकोमाइसिन इंजेक्शन जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो खासकर जो सीवियर बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होता है ये जो ये इंजेक्शन ट्रीट करता है। फिर ये मैं आपको यहाँ पे बताऊँ तो कि जो वायरल इन्फेक्शंस होते हैं जैसे कि कॉमन कोल्ड होता है या फिर फ्लू की कंडीशन में ये इंजेक्शन यूज़ नहीं किया जाता। तो यहाँ पे हम उसके लेबल की खासकर अच्छे से स्टडी करते हैं। तो ये आईवी के लिए खासकर यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे आप उसके लेबल की खास अच्छे से स्टडी करो तो जब तक ये इंजेक्शन को बनाया नहीं गया जाता, मतलब कि जब ये पाउडर फॉर्म में होता है तो उसको स्टोरेज जो है वो 25 डिग्री सेल्सियस पे किया जाता है और लाइट से उसको प्रोटेक्ट किया जाता है।
पर इंजेक्शन बनाने के लिए 10 M L water for injection जो है वो यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे देखो लिखा है कि उसको रिकंस्टिट्यूट करने के लिए 10 एम एल जितना स्टराइल वाटर फॉर इंजेक्शन जो है वो उसके अंदर मिक्स किया जाता है और फर्दर उसको यूज़ करने के लिए और उसका डाइल्यूशंस किया जाता है और रिकंस्टिट्यूट करने के बाद उसका जो स्टोरेज है वो आपको करना है खासकर दो से लेकर आठ डिग्री सेल्सियस के बीच में। तो ये खास उसके स्टोरेज की खास आपको ध्यान रखना है because storage अच्छे से ना होने के कारण भी कई बार मेडिकेशंस जो है वो डिग्रेडेट हो जाती है, मेडिकेशंस की असर जो है वो ख़त्म हो जाती है। फिर ये शेड्यूल एच ड्रग है, मतलब कि प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसको रिटेल में बेचा जाता है और कोई भी पर्सन उसको सेल्फ मेडिकेशन नहीं करते because खासकर ये इंजेक्शन हॉस्पिटल्स के अंदर यूज़ किया जाता है कि जो सीरियस पेशेंट्स होते हैं अलग अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के, और सिप्ला फार्मास्यूटिकल्स जो है उसके मैन्युफैक्चर हैं। तो उसके यूज़ के बारे में हम देखें तो सबसे पहले जो स्किन इन्फेक्शंस होते हैं कि हमारे स्किन के ऊपर जो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं, सेप्टिसेमिया की कंडीशंस होती है, जो सेप्टिक्स हो जाते हैं, तो ऐसे कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए ये इंजेक्शन लगाया जाता है। सेकंड कंडीशन हम देखें तो जो Enterocolitis की जो कंडीशन है, मतलब कि आपके गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक के अंदर खासकर सूजन देखने को मिलती है एक बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के कारण, तो ऐसे कंडीशंस को भी ये इंजेक्शन ट्रीट करता है। फिर Ulcerative colitis के कंडीशन के, जिसको हम कहते हैं कि स्पेशली आपके जो कॉलन है, मतलब कि आपका जो लार्ज इंटेस्टाइन का जो भाग है वहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के कारण सूजन देखने को मिल रही है, तो ऐसे कंडीशन में भी ये वैनकोमाइसिन इंजेक्शन यूज़ किया जाता है। फिर पीआईडी की कंडीशन की, जिसको हम कहते हैं Pelvic inflammatory disease, कि जिसके अंदर फैलोपियन ट्यूब है, ओवेरीज वगैरह का जो भाग है, या फिर जो यूटेरस का जो पोर्शन होता है वहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के कारण सूजन देखने को मिलती है, तो ऐसे कंडीशंस को भी ट्रीट करने के लिए वैनकोमाइसिन इंजेक्शन लगाया जाता है। फिर Endocarditis या फिर बैक्टीरियल Endocarditis के जो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के कारण जो हार्ट के स्पेशली जो हमारे वाल्व्स होते हैं वहाँ पे एक इन्फेक्शन होता है, वहाँ पे सूजन देखने को मिलती है, तो ये कंडीशंस को भी ट्रीट करता है ये वैनकोमाइसिन इंजेक्शन। फिर यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस के प्रॉब्लम है या फिर आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, और वो specially penicillin resistance pneumococcal infections जो हम कहते हैं कि आपके लंग्स के अंदर इन्फेक्शंस होता है, जैसे कि न्यूमोनिया की कोई कंडीशन है, लंग्स इन्फेक्शन है, रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन है, तो उसके इलाज में भी ये इंजेक्शन यूज़ किया जाता है। फिर और जो स्ट्रेप थ्रोट की कंडीशन है या फिर मेनिंजाइटिस की कंडीशन की, जिसके अंदर ब्रेन के जो लेयर्स होते हैं वहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के कारण सूजन देखने को मिल रही है, तो ये सभी मेडिकल कंडीशंस को ये इंजेक्शन ट्रीट करता है। उसके अलावा जो मिडल ईयर इन्फेक्शन है, बोन या फिर जॉइंट में इन्फेक्शन हुआ है, न्यूमोनिया की कंडीशन है, skin infection, PID, bacterial endocarditis, nasal sinusitis, strep throat, तो बहुत सारे उसके जो है वो यूजेज हैं।
तब उसके मैकेनिज्म की बात करते हैं तो कैसे ये काम करते हैं, तो जैसे पेनिसिलिन एंड सेफालोस्पोरिन काम करते हैं कि बैक्टीरिया के अंदर उनकी सेल वॉल के सिंथेसिस को इनहिबिट करते हैं, तो उसी तरह से सेम ये वैनकोमाइसिन भी काम करता है। तो उसकी मैकेनिज्म में थोड़ा एक बदलाव है। ये क्या करता है, सेल वॉल सिंथेसिस को तो इनहिबिट करता है, बट सेल वॉल सिंथेसिस के लिए जो जरूरी एक पोर्शन होता है कि जिसको acyl D alanyl D alanine जो कहा जाता है, तो उसके साथ ये बाइंड हो जाता है कि जिससे आगे जाके सेल वॉल का फॉर्मेशन नहीं होता, और सेल वॉल का फॉर्मेशन ना होने के कारण कोई भी बैक्टीरिया जो है वो सर्वाइव नहीं कर पाता, कि जिससे आगे जाके उनकी ग्रोथ जो है वो कम हो जाती है। तो इस तरह से वैनकोमाइसिन जो है वो काम करता है। फिर उसके डोज की हम बात करें तो 500 mg हर 6 घंटे पे पेशेंट को लगाया जा सकता है, या फिर 1000 mg जितना डोज हर 12 घंटे पे। फिर ध्यान ये रखना है कि आईवी से ही आपको उसको यूज़ करना है, वो भी डाइल्यूशंस के बाद, और स्लोली आईवी इन्फ्यूजन्स को उसको लगाया जाता है, और इंट्रामस्कुलरली मतलब कि मसल्स में ये इंजेक्शन कभी भी ना लगाए। उसके कुछ रीजंस है, because कि जो टिश्यूज जो होती है मसल्स की, वहाँ पे ये इंजेक्शन इरिटेशन प्रोड्यूस कर सकता है। सेकंड, अगर आप मसल्स में इंजेक्शन लगाते तो उसके बाद पेशेंट को अचानक से फीवर हो सकता है, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा उसका बॉडी टेम्परेचर बढ़ सकता है, बुखार के सिम्टम्स डेवलप होने लगेंगे। तीसरी, उसको दर्द होने लगेगा काफ़ी, और नेक्रोसिस मतलब कि हमारे बॉडी के जो सेल होते हैं उनकी डेथ होना जो है वो शुरू हो जाता है, जिसको मेडिकल टर्म्स में हम नेक्रोसिस कहते हैं। तो ये कुछ साइड इफेक्ट्स या फिर कॉम्प्लिकेशंस ना हो, इसीलिए वैनकोमाइसिन इंजेक्शंस को कभी भी मसल्स में ना लगाएं। और जब भी उसको आईवी में भी लगाया जाता है तो प्रॉपर जो है उसको डाइल्यूशंस किया जाता है। तो डाइल्यूशंस की हम बात करें तो अलग अलग आईवी फ्लूइड्स जैसे कि डी फाइव डब्ल्यू है, डी टेन डब्ल्यू है, normal saline solution D N S है, आर एल I V के साथ उसको जो है वो मिक्स करके पेशेंट्स को ड्रिप लगाई जाती है। और अगर आप 500 सौ एम जी डोज किसी को देते हैं पेशेंट को तो उसको डाइल्यूट किया जाता है 100 एम एल के साथ, और अगर 1000 एम जी जितना डोज दिया जाता है तो वो 200 एम एल जितना डाइल्यूशन जो है वो किया जाता है। मतलब कि आप समझो कि यहाँ पे ये 500 एम एल का आप यहाँ पे देख सकते हैं, सॉरी 500 मिलीग्राम का ये इंजेक्शन देख रहे हैं, तो उसको डाइल्यूट किया जाता है ये और 100 एम एल के नॉर्मल सलाइन सॉल्यूशंस के साथ। फिर स्लो आई इंट्रावेनस इन्फ्यूजन से दिया जाता है, मतलब कि इन्फ्यूजन रेट कितना दिया जाता है, तो 10 एम जी पर मिनट जितनी ड्रग जो है वो डिलीवर हो उस तरह से आईवी रेट जो है वो सेट किया जाता है। और मैक्सिमम वन घंटे तक या फिर एक घंटे तक या फिर वन आवर या उससे थोड़ा ज़्यादा टाइम ले तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो अब बात करते हैं उसकी एक famous side effect red man syndrome की। तो RED MAN SYNDROME एक्चुअल में क्या है, तो शुरुआत करते हैं उसके बारे में। तो RED MAN SYNDROME ऐसी कंडीशंस है कि जिसके अंदर पेशेंट्स के बॉडी के ऊपर जो है वो रेडनेस देखने को मिलती है, और रेडनेस होने का जो रीज़न है कि फ्लशिंग, फ्लशिंग के कारण भी आपके चेहरे पे या फिर आपकी बॉडी पे और रेडनेस हो जाती है। फिर जो एलर्जिक रिएक्शंस जैसे कुछ सिम्टम्स देखने को मिल जाते हैं शरीर के बॉडी के ऊपर, और हिस्टेमाइन शरीर में रिलीज होने लगता है और हिस्टेमाइंस के कारण भी ये सिम्टम्स जो डेवलप होने लगते हैं और शरीर के ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो है वो रेडनेस देखने को मिलती है। तो यहाँ पे जो आप ये डायग्राम में देख रहे हैं, ऐसे कंडीशंस जो है वो प्रोड्यूस हो सकती है ये इंजेक्शन को लेने के बाद। तो उसका मैनेजमेंट कैसे, मतलब कि कैसे ट्रीट कर सकते हैं ये साइड इफेक्ट को, तो तुरंत मेडिकेशंस को देना जो है वो बंद कर देना चाहिए और, और रिस्टार्ट करना चाहिए। अगर आप उसको फिर से ये मेडिकेशंस देते हैं तो आईवी का जो रेट है वो और ज़्यादा कम कर देना चाहिए। कि जैसे अभी हमने बात की कि 10 एम जी जितना जो आईवी रेट की यहाँ पे हमने जो बात की कि 10 एम जी पर मिनट की बात की, तो उससे भी कम रेट आप कर सकते हैं कि जिससे ये साइड इफेक्ट जो है वो अवॉइड की जा सके। फिर दूसरे कुछ साइड इफेक्ट्स देखें तो इंजेक्शन साइड पे रिएक्शंस देखने को मिलती है कि जहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कि पेशेंट को जो है वो पेन हो सकता है या फिर उसको जो है वो रेडनेस जैसा देखने को मिलेगा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो इंजेक्शन साइड समझो कि यहाँ पे है तो वहाँ पे इस तरह से रेडनेस जो है वो डेवलप हो सकती है या फिर सूजन देखने को मिल सकती है, पेशेंट को जो है वो दर्द होगा। और उसके अलावा जो फ्लशिंग की जो हमने अभी बात की, मतलब कि गर्म जैसा आप फील करते हैं, आप गर्मी का एहसास होता है आपको ये इंजेक्शन लेने के बाद, आपके जो ईयर्स होते हैं वहाँ पे, या फिर आपका जो नेक का पोर्शन है या फिर जो आपका ट्रंक का पोर्शन होता है, पेट का जो भाग है, मतलब कि बॉडी के कुछ ऐसे हिस्से के जहाँ पे आप टच करने पर आपको वो हिस्से जो है वो गर्म महसूस होते हैं, तो ये एक साइड इफेक्ट होती है फ्लशिंग। और चेहरे पे भी ये फ्लशिंग्स डेवलप हो सकते हैं कि जिसके कारण आपका चेहरा जो है वो लाल हो सकता है कि जिसके कारण एक रेडनेस जैसे देखने को मिलती है। फिर अचानक से एलर्जिक रिएक्शंस देखने को मिल सकते हैं और ये एलर्जिक रिएक्शंस काफ़ी सीरियस भी हो सकते हैं, जिससे कि जो एनाफाइलेक्टोइड रिएक्शंस जो हम कहते हैं कि जैसे कि अचानक से बॉडी के ऊपर सूजन देखने को मिलना, रैशेस डेवलप होना शुरू हो जाना, या फिर ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस के जिसके अंदर पेशेंट्स के ब्रीथिंग डिफिकल्टीज होती है, पेशेंट अनकॉन्शियस भी हो सकता है, मतलब कि पेशेंट बेहोश भी हो सकता है। फिर नॉर्मल साइड इफेक्ट्स के तौर पे नोजिया वॉमिटिंग हो सकता है, ब्रेथलेसनेस जैसी कंडीशन, और ब्लड प्रेशर जो है वो रिड्यूस हो सकता है। इसके अलावा विजिंग जैसा फील कर सकता है पेशेंट, या फिर रीनल को इंजरी, मतलब कि किडनी को ये मेडिकेशन जो है वो डैमेज कर सकती है।
कॉन्ट्राइंडिकेशंस की हम बात करें तो जो सिस्टेमिक मेस्टोसाइटोसिस की जो कंडीशन होती है, ऐसे पेशेंट ये इंजेक्शन को ना लगवाएं। सेकंड, ऐसे पेशेंट की जिनके अंदर जो वाइट ब्लड सेल स्पेशली जो न्यूट्रोफिल्स की काफ़ी कमी है जिनके बॉडी के अंदर, वो ये इंजेक्शन को यूज़ ना करें। फिर तीसरा, हियरिंग लॉस के पेशेंट की जिनको ऑलरेडी कम सुनाई देता है, ऐसे पेशेंट्स ये इंजेक्शन को यूज़ ना करें। और जो किडनी डिसीज के जो पेशेंट के ऑलरेडी इनकी किडनीज खराब है, ऐसे लोग भी ये इंजेक्शन को यूज़ ना करें। प्रेगनेंसी की हम बात करें तो प्रेगनेंसी में ये कॉन्ट्राइंडिकेशंस के लिस्ट में आता है। प्रेगनेंसी में उसको कभी भी यूज़ नहीं किया जाता, बिकॉज एनिमल स्टडीज़ के अंदर हम देखें तो एनिमल के फीटस के ऊपर ये जो है वो माल फॉर्मेशंस देखने को मिलता है, मतलब कि एनिमल्स के जो फीटस के ऊपर ये उसकी विपरीत असर होती है। तो ये मेडिकेशंस जो है वो प्रेगनेंसी में यूज़ नहीं किया जाता। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में किसी भी दवाई के बारे में मेडिसिन कोर्स में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर, कि जिसके अंदर आप सीख सकते हैं दवाइयों के बारे में, उनके बेसिक यूज़ के बारे में, उनके डोज क्या होते हैं, साइड इफेक्ट, वार्निंग, कॉन्ट्राइंडिकेशन, एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। Good luck and all the best.